ओम शांति। बाबा ने हम सभी को सदा ही पाठ पढ़ाया था, अचानक और एवर रेडी। इसका अर्थ है कि बहुत कुछ अचानक होता रहेगा, तुम्हें उसके लिए सदा रेडी रहना है। इसमें बात केवल शरीर छोड़ने की नहीं है, और भी बहुत कुछ अचानक होता रहेगा मनुष्य के जीवन में। कोरोना भी अचानक आया, किसी ने नहीं सोचा था कि एक अदृश्य वायरस इतनी बड़ी महामारी पैदा कर देगा और संसार को तबाही के मोड़ पर ले चलेगा। सचमुच बहुत बुरी अवस्था हुई है। प्रकृति अपने में चेंज ला रही है, तो हम सभी को इसके लिए रेडी रहना ही है। इसका अर्थ ये नहीं कि हमें आ जाएगा, हमें अपने को तो सेफ रखना है तो आएगा ही नहीं। हम अपने चारों ओर पावरफुल ऑरा बनाकर रखें, सर्वशक्तिवान को सिर के ऊपर छत्र छाया बना लें, गर्म पानी दो बार पिएं, अच्छी तरह अच्छा गर्म पानी, और मास्क भी लगा कर रखें, डिस्टेंसिंग का भी पालन करें तो ये नहीं आएगा। इटली में देखो इस पर विजय पाली है, जहाँ का सबसे बुरा हाल हुआ था शुरू में इन चीज़ों के कारण। तो हम सब घबराएं बिल्कुल नहीं, निर्भय रहेंगे, क्योंकि भय भी इन चीज़ों को अट्रैक्ट करता है अपनी ओर। लोग कह रहे हैं कि कोरोना से मृत्यु कम हो रही है, लेकिन भय से ज़्यादा लोग मर रहे हैं। तो हमें हर चीज़ के लिए तैयार रहना है। अब तो वो सीन देखेंगे हम सब जो अनएक्सपेक्टेड हैं, जो अचानक आएंगे। भूकंपों का खेल तो अचानक ही होता है, उसमें तो कोई सूचना कोई दे ही नहीं पाता है। तो हम सभी ऐसा अभ्यास करें कि एक तो अपने को समेट कर रखें, अपने को माना चारों ओर से जो हमने अपने विस्तार किए हुए होते हैं, चाहे धंधों के बहुत सारे विस्तार, चाहे मन के बहुत विस्तार, चाहे अपने घर में बहुत सारे विस्तार, इच्छाओं के विस्तार, उनको थोड़ा आप समेट लें, क्योंकि जो समेट कर चलेंगे वही जल्दी अपनी स्थिति में स्थित हो सकेंगे। दूसरी बात, हमें आदत डालनी है धैर्य चित्त रहने की, ताकि कुछ भी आए तो हम घबराएं नहीं, हम नर्वस न हो जाएं और हम वो चीज़ न भूल जाएं जो हमें कर लेनी चाहिए। मान लो भूकंप आ गए, अचानक धरती हिलने लगी, वो तो अचानक हिलती है, तो बाबा ने कहा मेरी याद में स्थित हो जाए, भाग दौड़ न करो, न परेशान हो, न नर्वस हो जाओ, योग युक्त हो जाओ। योग युक्त होने से वैसे तो जो प्रकृति है हमें मदद करने लगेगी, और अगर मान लो कुछ हो भी जाए तो हमारी अंतिम गति सर्वश्रेष्ठ होगी। तो भाग दौड़ नहीं। तो अगर हम भयभीत हो जाएँगे तो इधर भागेंगे, उधर आएँगे, कोई लिफ्ट में चढ़ेगा और लिफ्ट में चढ़ना बहुत खतरनाक होता है। तो हम अचानक के पेपर में पास होने के लिए अपने मन को धैर्य चित्त बना ले लंबे समय से, निर्भयता का अभ्यास करें, साक्षी भाव होने की प्रैक्टिस करें। और ये तो हम जानते हैं कि जो कुछ होगा वो होगा, उसको कोई नहीं रोक सकता। इसलिए हर चीज़ को स्वीकार करें और अपने योग अभ्यास को बहुत बढ़ा दें। सभी ने इस समय लॉकडाउन के दौरान भी और अब भी अपने योग अभ्यास को बहुत बढ़ा ही दिया होगा। साधनाएँ ही हमारी सेफ्टी का साधन रहेंगी। धन की भी कमी नेचुरल रूप से चारों ओर पड़ जाएगी, परिस्थिति भी आएँगी तो धन की ज़रूरत भी ज़्यादा पड़ेगी और धन की कमी होगी। लेकिन अगर हम बहुत अच्छे योगयुक्त होंगे, अगर हम बाप दादा का आह्वान किया करेंगे तो हमारे सामने ये परिस्थिति आएँगी नहीं, हमें ये जान लेना चाहिए। इस पर हमें संपूर्ण विश्वास रखना चाहिए कि बहुत सारी परिस्थितियों से हम मुक्त रहेंगे। बस ये स्लोगन आप अपने घर में लिख के रख लें, अपने बुद्धि में समा लें। स्थिति श्रेष्ठ होगी तो परिस्थितियाँ बदलती जाएँगी। बहुत सारी विकराल परिस्थिति हमारे सामने आएगी नहीं, आएगी तो जल्दी ही टल जाएगी। तो हम बाबा को अपनी छत्र छाया बना लें, शिव बाबा को, और साक्षी भाव का बहुत अच्छी तरह अभ्यास बढ़ाएँ तो हम अचानक के पेपर में फुल पास हो सकेंगे। ओम शांति।